अब तक अंधेरे कमरे में जहां पर अयान और अयाना के मॉम डैड को बांधा गया था, इस रूम में कुछ हलचल होने लगती है। उस रूम में एक हल्की सी पीले बाल की रोशनी थी जिससे बस उन चारों के चेहरे दिखाई दे रहे थे और उन लोगों के आस पास कुछ एरिया। चारों ही धीरे धीरे होश में आने लगते हैं। चारों ही अपने आंखें खोलते ही खुद को एक अनजान जगह पर पाते हैं। फिर अपने ऐसा पास देखते गई तो वो चारों ही एक दूसरे को देखकर राहत की स्माइल लेते हैं और फिर खुद को बांधा हुआ और एक करके मैं कैद पाकर उन चारों को ही बात की गंभीरता और वो चारों किडनैप हुए हैं, पर उन चारों को ये पता नहीं था कि इन सबके पीछे कौन है। तो वो चारों ही बिना कोई शोर किए एक दूसरे की ओर देखकर एक दूसरे को आंखों ही आंखों में कुछ इशारा करते हैं और फिर एक दूसरे की राशियां निकलने की कोशिश करते हैं, पर सबके हाथ पैर बंधे होने के कारण उनको रस्सियां निकलने में मुश्किल हो रही थी। नवीन आहूजा को खुद से कुछ दूरी पर एक कटा हुआ कांच का टुकड़ा दिखाई देता है जिसे देखकर उसकी आंखों में चमक आ जाती है, पर वो उस कांच तक पहुंच पाता या किसी को बता पाता उससे पहले ही उस कमरे के बाहर किसी की कदमों की आहट होती है, जिस सुनकर चारों ही एक दूसरे की तरफ देखते हैं और फिर आंखों ही आंखों में एक दूसरे को कुछ इशारा करके चारों ही अपनी आंखें बंद करके बेहोश होने का नाटक करने लगते हैं। अब आगे शहर के बाहर जाने वाले सुनसान रास्ते पर रात के 1 बजे महंगी काली स्पोर्ट्स कार तेजी के साथ आगे बढ़ रही थी और उस कार से कुछ दूरी के डिस्टेंस पर एक बाइक उस कार का पीछा कर रही थी। आगे जाकर वो कार शहर के बाहर जो घना जंगल था उस जंगल के बीचों बीच जाकर रुकती है। कार के रुकते ही उस कार का पीछा करने वाली बाइक भी उस कार से सेफ डिस्टेंस रखकर रुक जाती है। वही उस कार के रुकते ही कार के पैसेंजर सीट से 2 हटे कट्टे ब्लैक कलर का बॉडीगार्ड का यूनिफॉर्म पहने हुए गार्ड निकलते हैं। वो दोनों गार्ड कार से उतरकर एक दूसरे की तरफ देखते हैं और अपने कदम उस घने जंगल के तरफ बढ़ते हैं। इन दोनों के पीछे कार को ड्राइव कर रहा ड्राइवर, जो कि ड्राइवर प्लस गार्ड था, वो भी चल पड़ता है। वही उनका पीछा कर रहा इंसान जब उस ब्लैक स्पोर्ट कार में से दो हटे कट्टे बॉडीगार्ड को निकलता देखता है तो एक पल के लिए तो उसको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता। वो अपनी आंखें मलकर फिर एक बार उस तरफ देखता है तो उसे उस कार से 3 गार्ड निकलते हुए दिखते हैं को जंगल के अंदर एंटर कर रहे थे। ये सब देखकर पीछा कर रहा इंसान सोच में पड़ जाता है, क्योंकि उसने अपनी आंखों से देखा तो उन 2-5 चल के बच्चों को इस कार के अंदर बैठते हुए और उसने उस कार का नो भी नोट कर लिया था और वो उसी कार का पीछा कर रहा था और वो उसके नजर से एक पल के लिए भी दूर नहीं गई। फिर उसी नंबर प्लेट की कार से उन दो बच्चों के अलावा ये 3 गार्ड कैसे निकले, वो ये सब सोच ही रहा था कि तभी उसके दिमाग में कुछ क्लिक होता है और वो घबरा जाता है। वो जल्दी से अपने बाइक पर बैठकर वहां से निकलने ही वाला था कि कोई उसकी बाइक की की निकल लेता है और उस पीछा करने वाले शख्स के कुछ समझ पाता उससे पहले ही उसको बेहोश करके कार की डिक्की में डाल देते हैं और अपना हाथ झटकते हुए खुद में ही बढ़ता है खुद को बड़ा ही शाना समझ रहा था, बॉस का पीछा कर रहा था। तुमको क्या लगा बॉस का पीछा करना इतना आसान है? उस शख्स को ठिकाने लगाकर वो शख्स अपने पॉकेट से मोबाइल निकलकर बॉस नाम से सेव नो पैरे से सेंड कर देता है। ऑल क्लियर, काम हो गया। मैसेज सेंड करके वो इंसान भी वो 3 गार्ड जिस दिशा में गए थे उस तरफ चला जाता है। दूसरी तरफ सीक्रेट बेस जहां पर अयान और अयाना के मॉम डैड को किडनैप करके रखा था, उस रूम के बाहर कुछ कदमों की आहट होती है और एक बैंग आवाज के साथ उस कमरे का डोर ओपन होता है और उस अंधेरे कमरे में जहां पर बस हल्की सी पीले लाइट जल रही थी जिसके धीमी रोशनी में मुश्किल से बस हाथ पैर बंधे हुए वो 4 लोग दिखाई दे रहे थे। उस रूम में वो 5 लोग जिन्होंने इन चारों को किडनैप किया हुआ था, वो और उनके साथ एक और इंसान था जिसका चेहरा मास्क के पीछे ढका हुआ था। उस मास्क के वजह से वो ईशान बेहद ही मिस्टीरियस लग रहा था। बॉस जब उस रूम में अपने 4 साथी और उस मिस्टीरियस इंसान के साथ एंटर करता है और अपने सामने बंधे हुए 4 बेहोश लोगों को देखता है तो उसके आंखों में किलिंग इंटेंट और बेपनाह नफरत आसानी से देखी जा सकती थी। वो अपने पीछे आए हुए गार्ड से कहता है, अब तक ते उठे नहीं क्या? इनके मुंह पर ठंडा पानी मारो जिससे ये जल्दी ही होश में आए, बेहद देर से बेहोश पड़े हैं। उसके इतना ही कहना था कि उसके पीछे वाले गार्ड जल्द ही हरकत में आ जाते हैं और ठंडी पानी उन चारों के मुंह पर पड़ता है जिससे वो चारों ही अपनी आंखें खोलते हैं और अपने सामने खड़े लोगों की तरफ बिना किसी इमोशन के देखते हैं, क्योंकि वो लोग पहले ही होश में आए गए थे और उन चारों को ही अंदाजा हो गया था कि अब आगे उनके साथ क्या होने वाले हैं, क्योंकि उन चारों ने ही अपने दुश्मन को बेहद ही हल्के में लिया था। और खास बात ये थी को उन चारों को भी देखना था कि ऐसा उनका कौन सा दुश्मन पैदा हुआ है जिसकी इतनी हिम्मत की उसने उनको उनके ही घर से इतनी कड़ी सिक्योरिटी के बाद भी किडनैप किया, इसका मतलब उनके घर के अंदर ही कोई गद्दार है, जिस वजह से वो चारों आज ये पर है। उन चारों को होश में आते देख बॉस जो कब से अपने अंदर नफरत पाले बैठा था वो आगे आकर नवीन आहूजा का चेहरा अपने हाथ में पकड़कर उसका चेहरा अपने चेहरे के सामने लाकर अपनी सर्द आवाज में कहता है, तो Naveen Ahuja no special security force के सबसे काबिल ऑफिसर जो कि मिस्टर ए के नाम से जाना जाता है, तो मिस्टर ए तो अब आपको कैसा लग रहा है? बेहद घमंड था ना तुमको खुद पर। इतना कहकर बॉस जोर जोर से किसी शैतान की तरह हंसने लगता है। उसकी हंसी सुनकर एक पल के लिए तो उसके साथी भी डर जाते हैं, पर उन सबके सामने चेयर पर बंधे हुए 4 लोगों के चेहरे पर कोई इमोशन नहीं थे। नवीन आहूजा अपने चेहरे को पकड़े हुए बॉस का हाथ झटकर एक टक बिना किसी इमोशन के बॉस की तरफ देखता है, जैसे वो कुछ समझने की कोशिश कर रहा था। वही नवीन आहूजा का रिएक्शन देखकर बॉस अपना हसन बंद करके उसकी तरफ देखकर आई विंक करता है और कहता है, क्या हुआ, तुमने अब तक मुझको पहचाना नहीं? अरे मैंने तो सुना था रॉ के सबसे काबिल ऑफिसर मिस्टर ए जिसकी बाज जैसी नजर से कोई नहीं बच सकता और वो एक बार किसी से हुई मुलाकात के बाद उस शख्स नहीं बुलाता, और तो बाला हमारा रिश्ता तो दुश्मनी का है, तो अब तक मिस्टर ए ने हमको कैसे नहीं पहचाना। इतना कहकर वो थोड़ी देर रुककर एक बार उन चारों के चेहरे पर गौर से एक नजर डालकर पास में रखी चेयर पर बैठ जाता है और मिस्टर ए यानी कि अयाना के डैड नवीन आहूजा की तरफ देखकर कहता है, कोई बात नहीं, मैं ही तुमको अपनी असली पहचान बता देता हूँ, क्योंकि मेरे बारे में जानने के बाद तुम कल का सूरज नहीं देखने वाले। वैसे तुम ही नहीं बल्कि तुम्हारे साथ ये तुम्हारी वाइफ, तुम्हारा दोस्त और उसकी वाइफ भी कल के सूरज नहीं देखने वाले, और हाँ तुम्हारी वो 5 साल की बेटी। उसने बाद इतना ही कहा था कि नवीन आहूजा की तेज और डरावनी आवाज बॉस के कान में पड़ती है, मेरी बेटी के बारे में सोचना भी मत, अगर उसे खरोच भी आई माँ तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, वैसे भी तुम्हारी दुश्मनी मुझ से है ना, तो मेरी बेटी को बीच में मत ला। नवीन आहूजा की आवाज सुनकर बॉस अपने चेहरे पर तिरछी मुस्कान लेकर कहता है, क्या हुआ बेटी, एक नाम लिया तो गुस्सा आ गया, और तुम बोलो मत कि तुम मेरी गिरफ्त में हो और तुम्हारी बेटी का तो अब तक काम तमाम भी हो गया होगा, कोई बात नहीं, वैसे जल्द ही तुम सब उसके पास ही तो जाने वाले हैं। उसके मुंह से अयाना के बारे में सुनकर दिया आहूजा जो कि काफी देर से शांत थी, उसकी गुस्से से बारी आवाज उस रूम में गूंजती है, तुम जो भी कोई हो मुझे उससे को मतलब नहीं, पर मेरी बेटी को बीच में मत ला। और तुमको एक बात बता दी, तुम्हारी अब तक इतनी औकात नहीं कि तुम मेरी बेटी को छू भी सको। वैसे अगर तुमको मेरी बात पर भरोसा ना हो तो तुम एक चेक कर लो। इतना कहकर अयाना की मॉम सिया अपने चेहरे पर डेविल स्माइल लाकर बॉस की तरफ देखती है। वही दिया आहूजा की बातें सुनकर बॉस के साथ उसके साथ ही गुस्से से थर थर कांप रहे थे। उनमें से कोई कुछ कहता उससे पहले उस रूम में मौजूद मिस्टीरियस इंसान जो इतनी देर से शांत था, जो सबको गौर से देख रहा था, अचानक उसकी आवाज सबके कानों में पड़ती है, जिससे सबका ध्यान उसकी तरफ चला जाता है। कट the crap boss की तरफ एक नजर देखकर उसको आंखों से ही शांत रहने का इशारा करता है, जिससे बॉस अपना गुस्सा अपने अंदर ही दबाता है। बॉस को शांत करके मिस्टीरियस इंसान सामने देखकर उन चारों से कहता है, मिस्टर ए यानी कि नवीन आहूजा और मिस्टर के यानी कि कबीर सिंगनिया रॉ के दो काबिल ऑफिसर, मैं तुम लोगों से ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। वैसे हमारी आपस में कोई दुश्मनी नहीं है, बस मुझ तुम दोनों से ये जानना है कि तुम लोगों ने जो लास्ट ऑपरेशन किया था उसमें जो ड्रग्स तुम दोनों ने जब्त किया था वो कहाँ पर रखा है। मुझे उस ड्रग्स की लोकेशन चाहिए। अगर तुम दोनों मुझे लोकेशन बता देते हैं तो तुम लोग ये से सही सलामत जा सकते हो। मिस्टीरियस इंसान के मुंह से लास्ट लाइन निकलते ही बॉस और उसके साथ ही उसको तरफ अविश्वास के साथ देखते हैं। वही बॉस और बाकी फोर लोगों की नजर अपने ऊपर पाकर वो मिस्टीरियस शख्स उनकी तरफ एक स्माइल पास कर देता है, जिससे उन पांचों के चेहरे फिर से पहले की तरह हो जाते हैं। वही दूसरी तरफ अयाना और अयान की कार अपना पीछा करने वाले उस शख्स को गुमराह करके शहर के बाहर सुनसान जगह पर बनी खाली पड़ी हुई फैक्ट्री के सामने आकर रुकती है। कार के रुकते ही दोनों ही कार से निकलकर अपने कदम उस फैक्ट्री के अंदर रखते हैं। बाहर से जो फैक्ट्री खंड के सामान लग रही थी वो अंदर से किसी आलीशान महल से कम नहीं थी। वैसे कहा जाए तो बस कहने के लिए वो फैक्ट्री थी, पर अंदर से एक आलीशान सीक्रेट बेस था। अयाना और अयान दोनों ही बिना किसी इमोशन के उस फैक्ट्री के अंदर एंटर करते हैं। उनके फैक्ट्री के अंदर एंटर करते हैं और सीधा उस बंद पड़ी हुई फैक्ट्री के सबसे ऊपर वाली मंजिल पर चले जाते हैं। कहाँ पर हेलीकॉप्टर उनका इंतजार कर रहा था। साथ में ही उस हेलीकॉप्टर के आसपास चार ब्लैक कपड़े पहने हुए गार्ड थे। वो गार्ड अयान और अयाना को देखकर अपना सर झुकाकर सैल्यूट करते हैं, जिसके बदले अयान और अयाना अपना सर हल्का सा हिला देते हैं। दोनों ही हेलीकॉप्टर बैठ जाते हैं और उनके साथ ही वो चार गार्ड भी उनके बैठती ही हेलीकॉप्टर उस जगह से टेक ऑफ करता है। अयान अपने सामने बैठे हुए गार्ड से अपनी बॉसी आवाज में कहता है, तो क्या खबर मिली है, इन सब में किसका हाथ है, किसकी इतनी हिम्मत हो गई और खासकर ऐसा कौन सा दुश्मन पैदा हुआ है जो कि हमारे इतने सारे वेल ट्रेन गार्ड के होते हुए मॉम डैड और अंकल आंटी को किडनैप करके ले गया। अपने बॉस की बात पर उन चारों गार्ड में से जो सीनियर गार्ड था वो कहता है, बॉस ये काम मलेशिया के डॉन अरमान कुरैशी का है, जिसको 2 साल पहले कबीर सर और नवीन सर ने पकड़ लिया था और उनके सारे गैरकानूनी धंधे जो कि इंडिया में थे वो बंद करवा दिया थे और उसी के साथ बेहद सारा ड्रग्स भी जब्त किया था, पर पता नहीं कैसे वो मलेशिया जेल से छूटकर कब इंडिया आया और यह आकर आज की इस पार्टी का सहारा लेकर उसने और उसके साथियों ने मिलकर दोनों सर और मैडम को किडनैप कर लिया है। गार्ड की बात सुनकर अयान गहरी सोच में गुम हो जाता है। वही अयाना जो अपने लैपटॉप में कुछ कर रही थी और साथ में गार्ड की रिपोर्ट कार्ड भी सुन रही थी, वो बिना अपनी नजरें अपने लैपटॉप से हटाए कहती है, अरमान कुरैशी मलेशिया का नंबर 1 डॉन जिसका हाथ बेहद सारे गैर कानूनी धंधे में है और इसका सबसे बड़ा बेस मलेशिया में नहीं बल्कि इंडिया में, तब जिसे डैड और अंकल ने दुनिया के सामने लाकर उसको पकड़ लिया तब पर उसके नाम पर मलेशिया में भी बेहद सारे गुनाह थे जिसके चलते उसको मलेशियन गवर्नमेंट में अपने गिरफ्त में लिया था और उसको सजा भी हुई थी ना फांसी की। और ठीक 1.5 साल पहले उसके साथियों ने उसको उसकी फांसी वाले दिन जेल से छुड़ा लिया था। उस दिन से मलेशियन पुलिस और इंडियन रॉ डिपार्टमेंट उसके पीछे था, पर उसके बारे में आज तक मतलब पूरे 6 महीने तक किसी को कुछ भी खबर नहीं मिली और आज अचानक पता चल रहा है कि वो इंडिया में है और उसने इतनी तगड़ी सिक्योरिटी के बावजूद रॉ के 2 काबिल ऑफिसर और उनकी वाइफ को अगवा किया। ये बात कुछ हजम नहीं होती, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो छूट रहा है हमसे। अयाना क्या छूट रहा है, क्या गड़बड़ है, ये सोच ही रही थी कि तभी उसको आज को पार्टी के पहले सुबह का सीन याद आता है। सुबह जब अयाना 6 बजे उठी थी और अपनी रोज की आदत के अनुसार बालकनी में आकर खड़ी हुई थी। सुबह की था ठंडी हवा का आनंद लेने उसके कमरे की बालकनी से मेंशन का फ्रंट गेट आसानी से दिखाई देता था। जब वो सुबह सुबह बालकनी में खड़ी थी तभी उसका ध्यान मेंशन के मेन गेट पर जाता है। गेट पर सिक्योरिटी गार्ड की शिफ्ट चेंज ही गई थी और रात में जो गार्ड थे वो अपने घर के लिए निकल रहे थे और उनके बदली दूसरे गार्ड आए थे, पर को गार्ड ड्यूटी के लिए आया था। उसके साथ एक करीब 15 साल का लड़का था। अयाना उस बच्चे को ध्यान से देखती है, उसको कुछ गड़बड़ लगती है तो वो अपने करने में जाकर लैंडलाइन से सिक्योरिटी इंचार्ज को कॉल करके उस लड़के के बारे में पूछती है तो सिक्योरिटी इंचार्ज से उसको पता चलता है कि वो उस गार्ड का बेटा था, उसके घर में कोई नहीं है और कुछ दिन की स्कूल को छुट्टी है तो वो उस गार्ड के साथ 2 दिन से आ रहा है। इसके बारे में मैडम और सर को पता है। अयाना शक सिक्योरिटी इंचार्ज की बातें सुनकर काम हो जाता है और खासकर इसकी परमिशन उसके डैड और मॉम ने दी थी तो उसमें कुछ गड़बड़ नहीं होगी, इसलिए वो उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देती, पर यही वह उससे गलती हो जाती है। उस 15 साल के लड़के के वजह से ही आज उसके डैड और मॉम के साथ अयान के डैड और मॉम किडनैप हो गए थे और इस सब में उस लड़के का सबसे बड़ा हाथ था। इसने ही मौके का फायदा उठाकर पहले गेट पर जो सिक्योरिटी गार्ड थे उनको रास्ते से हटाया और फिर अपने साथियों को मेंशन के अंदर लिया और धीरे धीरे सारी मेंशन के गार्ड को सफाया करके अंत में अयान और अयाना के मॉम डैड को पार्टी के खत्म होने के बाद मौका पाकर किडनैप कर लिया। अयाना को जब ये सब याद आता है तो वो अपनी कोल्ड और गुस्से से बारी आवाज में कहती है, तो इसका मतलब उस गार्ड का वो बेटा ही हमारे सिक्योरिटी गार्ड के नाकामयाबी का कारण है और उसी बच्चे के कारण आज मेरी फैमिली खतरे है। भगवान से प्रार्थना करना कि तुम मेरे सामने न आओ, नहीं तो तुम मेरे परिवार के खिलाफ जाने के लिए पछताओगे, पर उसका भी कोई फायदा नहीं होगा, मैं तुमको पछताने का भी मौका नहीं दूंगी। ये सब कहते हुए अयाना किसी डेविल से कम नहीं लग रही थी। इस वक्त अयाना के चेहरे के एक्सप्रेशन देखकर कोई भी कह नहीं सकता था कि ये 5 साल की बच्ची है जो कि अपनी फैमिली के सामने मासूम और क्यूट और चुलबुली थी, पर अब किसी डेविल से कम नहीं लग रही थी। इस वक्त अयाना के आसपास का वातावरण भी बेहद गर्म हो गया था। अयाना के रिएक्शन देखकर उसके सामने बैठे हुए गार्ड एक पल के लिए डर जाते हैं। आज पहली बार उन दोनों ने अपनी लिटिल लेडी बॉस को इतने गुस्से में देखा था। वही अयान बड़े ही दयान से अयाना की बातें सुन रहा था। वो अयाना के सर पर हाथ रखकर प्यार से उसके बालों को सहलाता है और उसके आगे पानी की बोतल करता है और अपनी नर्म आवाज में उससे कहता है, डॉल रिलैक्स, अपने गुस्से पर काबू रखो, हम जल्द ही अपनी फैमिली को सही सलामत आपस लाएंगे, तुमको मुझ पर यकीन है ना? अयाना जो गुस्से में जल रही थी अयान की बात सुनकर शांत हो जाती है और अयान के हाथ से पानी की बोतल लेकर दो घूंट पानी पीकर अयान की तरफ देखकर कहती है, आयु मुझे तुम पर पूरा यकीन है, हम जल्दी ही अपनी फैमिली को उन लोगों के चंगुल से छुड़ाएंगे और साथ में उन सबको ऐसी सजा देंगे कि फिर कोई हमारे फैमिली के ऊपर गंदी नजर या कोई साजिश करने की सोचे भी ना। अयान अयाना की बात पर बस अपना सर हिला देता है और गहरी सोच में डूब जाता है। वो अयाना की कही हुई अभी की बातें और गार्ड से मिल हुई इंफॉर्मेशन को सुनकर आने मोबाइल में किसी को कोड वर्ड में मैसेज टाइप करके सेंड कर देता है और वही उनके सामने बैठे चार लोग अपने सामने बैठे हुए 2-5 साल के बच्चों को देख रहे थे को किसी बड़ों की तरह एक दूसरे को संभाल रहे थे और साथ में ही अपने फैमिली को बचाने के लिए बिना किसी खतरे की चिंता किए अपने दुश्मनों को तरफ बढ़ रहे थे। अयान अयाना और वो चार गार्ड आगे क्या करना, उनके पास जो इंफॉर्मेशन है, जो क्लू है, उस अनुसार आगे क्या करना है उसके बारे डिस्कशन करने लगते हैं। थोड़ी देर में हेलीकॉप्टर शहर से कुछ ही दूरी पर बसे हुए एक छोटे से गांव के कुछ दूरी पर लैंड करता है। हेलीकॉप्टर के लैंड होते ही अयाना और अयान और साथ में उनके गार्ड हेलीकॉप्टर उतरकर कुछ दूरी पर खड़ी कार में जाकर बैठ जाते हैं। उनके कार में बैठते ही कर अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ती है। वही दूसरी तरफ secret base mysterious person mister A and mister K पर प्रेशर डालकर उनसे जब्त किए हुए ड्रग्स की लोकेशन पाने की कोशिश कर रहा था, पर मिस्टर are and mister के यानी कि अयाना और अयान के डैड दोनों ही उसको ड्रग्स की लोकेशन बताने से सख्त मना करते हैं, क्योंकि वो दोनों अच्छे तरह से जानते थे अगर उन दोनों ने इन लोगों उस ड्रग्स के बारे में पता दिया तो उस ड्रग्स का सबसे बड़ा असर यूथ पर होगा, जिससे देश की आने वाली पीढ़ी ड्रग्स के हाथों बर्बाद होगी, जिस सबसे बड़ा झटका देश के डेवलपमेंट पर पड़ेगा। ये ड्रग्स इंडिया को कमजोर और अंदर से खोखला करने की एक में वजह है और इस वक्त इस ड्रग्स को एक सेट जगह पर हाई सिक्योरिटी के अंदर रखा गया था, जिसके बारे में स्पेशल सिक्योरिटी चीफ ऑफिसर और कुछ हाई रैंकिंग ऑफिसर को ही पता था। वही मिस्टीरियस पर्सन को जब उसको जो इंफॉर्मेशन चाहिए थी वो नहीं मिलती तो उसका दिमाग गर्म हो जाता है। वो बॉस और उसके साथियों को इन चारों को अलग अलग रूम शिफ्ट करने को कहता है और नवीन आहूजा और कबीर सिंघानिया से साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल करके उस ड्रग्स को लोकेशन पता लगाने को कहता है। बॉस और उसके साथ मिस्टीरियस पर्सन के कहे अनुसार नवीन आहूजा और कबीर सोनघनिया को अलग अलग कमरे में इंट्रोगेशन के लिए लेकर जाते हैं और उस कमरे में बस दिया सिंघानिया यानी कि अयान की मॉम और दिया आहूजा अयाना की मॉम ही रहती है। बॉस उन दोनों को ही इस रूम में लॉक करके कबीर सिंघानिया और नवीन अहिका को जहां पर शिफ्ट लिया है, उस तरफ चला जाता है। वही बॉस ले वहां से जाते ही सिया आहूजा और दिया सिंघानिया दोनों जो कब से शांत थी, उनके चेहरे पर अब डर और लाचारी दिखाई देने लगती है। उनको अपनी स्थिति का बान हो गया था। वो दोनों और उनके साथ ही उनके हस्बैंड सबसे बड़ी मुसीबत में फंस गए और उनको अपने दो बच्चों को बारे में भी कुछ पता नहीं है वो कहाँ है, किस स्थिति में है। एक बात के बारे में तो वो दोनों श्योर थे कि अयान और अयाना इन लोगों के कब्जे में नहीं है, नहीं तो ये दोनों ड्रग्स के बारे में आया लगाने के लिए सबसे पहले हम दोनों का ही सहारा लेते, नवीन आहूजा और कबीर सिंघानिया को सच बताने के लिए। अयाना की मॉम और अयान की मॉम दोनों ही जानती थी कि वो दोनों ये पर इसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठ सकती, उन को कैसे भी करके ये से निकलना होगा। और वो दोनों कबीर और नवीन यानी अपने पति किस स्थिति में है वो भी नहीं जानती थी। अयान की मॉम अयाना की मॉम की तरफ देखकर उससे कहती ही, सिया हमको कैसे भी करके ये से मिलना होगा, हम दोनों इन लोगों का सामना तो नहीं कर सकते, इसलिए हमको बाहर से मदद लानी होगी जिससे हम कबीर और नवीन भाई साहिब को ये से छुड़ा ले। हम नहीं जानते वो लोग उनसे ड्रग्स के बारे में इंफॉर्मेशन निकालने के लिए उनको किस तरह से टॉर्चर कर रहे होंगे। हम जल्द से जल्द यहाँ से बाहर मिलने का रास्ता ढूंढना होगा, वो भी किसी के भी नजर में न आए। अयान की मॉम की बात सुनकर अयाना की मॉम सीरियस एक्सप्रेशन के साथ कहती है, हाँ तुम सही कह रही हो, हमको जल्द ही ऐसे निकलने का रास्ता ढूंढना होगा और वैसे भी इस वक्त किसी का भी ध्यान हम पर नहीं है और ड्रग्स की लोकेशन जानने के लिए वो लोग हमारे इस्तेमाल न करें जिससे नवीन और कबीर की मुश्किलें बढ़े। हम को जल्द ही यह से निकालकर बाहर से मदद लाकर उन दोनों को छुड़ाना होगा। दोनों ही रॉ के जाबाज ऑफिसर की वाइफ थी और दोनों ने ही कुछ स्पेशल ट्रेनिंग ली थी मैं थी, जिसके बारे कुछ ही लोगों को पता था, इसलिए वो दोनों ही खुद को दुश्मनों के गिरफ्त में पाकर जरा सा भी घबराई नहीं और नहीं उनके चेहरे पर देर था कुछ था तो कैसे भी करके ये से निकलकर बाहर से मदद लेकर अपने पतियों को छुड़ाकर इन लोगों इनके कर्मों को सजा दिलाना। सीक्रेट बेस मिस्टर और मिस्टर के यानी कि अयान और अयाना के डैड को अलग अलग रूम में कैद किया था। उस वक्त अयाना के डैड को रूम के बीचों बीच लकड़ी के चेयर पर रस्सियों से बांधा था। बॉस और उसके साथ ही मिस्टर यानी कि अयाना के डैड के सामने अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट लेकर खड़े थे। बॉस के चार साथी जिनका कोड नाम ABC और D था, अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट लेकर बॉस से कहता है, बॉस ये मिस्टर अ तो बड़ा महान बनता था और आज देखो हमसे पंगा लेने का अंजाम कैसे हमारा कैदी बना हुआ है बॉस, वैसे इसके वजह से हमारा बेहद नुकसान हुआ है, साला सारा धंधा ही चौपट हुआ है, एक जगह से दूसरी जगह कुत्तों की तरह घूम रहे हैं। आज इसको और उसके उस साथी का अच्छा सबका सिखाएंगे और इन दो लोगों के जरिए हम रॉ डिपार्टमेंट को दिखा देंगे कि अंडरवर्ल्ड डॉन अरमान कुरैशी से उलझने का नतीजा क्या होता है। अकी बातें सुनकर बॉस के चेहरे के एक्सप्रेशन कोल्ड हो जाते हैं और बॉस अपने सामने बेहोश पड़े हुए मिस्टर अ की तरफ देखता है जो कि उन लोगों के टॉर्चर की वजह से बेहोश हो गया था। बॉस कुछ देर तक मिस्टर अ को बिना किसी इमोशन के घूरता है, उसके बाद अ की तरफ देखकर कहता है, इसके ऊपर नजर रखना, जब ये होश में आए तो मुझे इन्फॉर्म करना, और एक बात मानता हूँ इसकी वजह से हम दर दर भटक रहे हैं, इसकी सजा तो उसको मिलेगी ही, पर अभी नहीं, सही वक्त आने पर पहले हमको इससे जब्त किए हुए ड्रग्स की इंफॉर्मेशन निकलनी है, उसके बाद तुम लोग इसके साथ जो करना है वो कर सकते हो, पर तब तक अपने ऊपर कभी रखना, इसका जिंदा रखना अभी के लिए हमारे लिए बेहद जरूरी है। बॉस की बात सुनकर और अपना सर सहमति में हिलाता है। जब बॉस अ को अपनी बात पर सहमत होते देखता है तो वो एक गहरी सांस छोड़कर अ के कंधे पर हाथ रखकर उसका कंधा थपथपता है और BC&D के साथ उस रूम से बाहर चला जाता है। बॉस और उसके थ्री साथी मिस्टर अयाना के डैड नवीन आहूजा के कमरे से निकलकर मिस्टर के अयान के डैड के कबीर आहूजा को जिस रूम रखा था उस रूम में चला जाता है। मिस्टर के जब रूम का डोर ओपन होता देखता है और बॉस और उसके थ्री साथी को अंदर आते देखकर मिस्टर के के होठों के कॉर्नर फैंट स्माइल में हल्के से मुड़ जाते हैं। बॉस कमरे में आकर मिस्टर के की चेयर के आगे चेयर रखकर बैठता है और उसकी तरफ अपने कोल्ड एक्सप्रेशन के साथ देखते हुए कहता है, मैं बात को ज्यादा घुमाऊंगा नहीं और तुमको भी पता है मैं ये पर क्यों आया हूँ, तो बात को ज्यादा घुमाते नहीं, बस मुझे सीधे सीधे बताओ जब्त किए हुए ड्रग्स को तुम लोगों ने कहाँ पर रखा हुआ है। अगर तुम बता दो तो तुम सब ये से सेफली जा सकते हो, और अगर तुमने मुंह नहीं खोला तो आगे क्या होगा ये तो तुमको बताने की जरूरत नहीं है। बॉस की बात सुनकर मिस्टर के बॉस को एक स्माइल पास करता है और जैसे कि रहा हूँ मैं क्या तुमको पागल दिख रहा हूँ या मुझे तुमने बेवकूफ या छोटा सा बच्चा समझ लिया है जो मैं तुम्हारी बताऊं मैं आऊंगा और तुमको ड्रग्स की लोकेशन बता दूंगा जिससे तुम हम लोगों को ये से सेफ जाने दोगे, क्या मजाक है क्या? वही मिस्टर के की स्माइल देखकर उस स्माइल के पीछे का मतलब समझकर बॉस के चेहरे पर गुस्से की लकीरें खींचने लगती है। बॉस अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए अपने दांत पिसते हुए मिस्टर के की तरफ अपनी गुस्से से लाल हुई आंखों से देखते हुए कहता है, तो तुम भी अपने दोस्त की तरह मौन धारण करने वाले हो, कुछ नहीं बताने वाले ना, पर मैं भी देखता हूँ तुम दोनों कब तक नहीं बताते। इतना कहकर बॉस मिस्टर के को बी के हवाले करके उस रूम से सीधा मेन रूम में चला जाता है, जहां पर इस वक्त मिस्टीरियस पर्सन बैठा हुआ था। बॉस को रूम में देखकर मिस्टीरियस पर्सन कहता है, क्या हुआ, उन लोगों ने कुछ नहीं बताया ना? बॉस अपना सर ना में हिलाता है और कहता है, पता नहीं दोनों किस मिट्टी के बने हुए हैं, इतना टॉर्चर करने के बाद भी मुंह खोलने को तैयार नहीं है। मिस्टीरियस पर्सन बॉस की बात सुनकर हल्का सा मुस्कराता है और अगले ही पल उसके चेहरे को मुस्कान गायब हो जाती है और वो अपनी कोल्ड एंड डोमिनेटिंग आवाज में बॉस से कहता है, बस हुआ, अब अगर वो दोनों हमको ड्रग्स की लोकेशन नहीं बता रहे हैं तो उनको उनके सही अंजाम पर पहुंचा दो, हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम इन दोनों के ऊपर बर्बाद करें। वैसे भी इन दोनों के गायब हो जाने से पूरी पुलिस फोर्स और बाकी के स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स अलर्ट हो गई है, हर जगह पर इन चारों की खोज शुरू है। उन लोगों को इस जगह के बारे में पता लगने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, तो आज रात को इनका किस्सा खत्म करो, उसके बाद हम यहाँ से निकलेंगे। और रही बात ड्रग्स के बारे में जानने की, तो उसके बारे में पता लगाने के और भी तरीके हैं, तो तुम अपने लोगों को बता दो। हम आज रात को ये जगह खाली करके दूसरी जगह पर जा रहे हैं, ये पर रुकना हमारे लिए सेफ नहीं है। इतना कहकर मिस्टीरियस पर्सन बॉस की तरफ देखकर कहता है, और उन दोनों को क्या करना है इस बारे में तो मुझे तुमको बताने की जरूरत ही नहीं है। बॉस मिस्टीरियस पर्सन की बात पर कहता है, तुम चिंता मत करो, मैं सब संभाल लूंगा, उन चारों को ठिकाने लगाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। इतना कहकर बॉस वहां से चला जाता है और बॉस के जाने के बाद मिस्टीरियस पर्सन अपनी सिगरेट की कस भरते हुए सोच में डूब जाता है। सीक्रेट बेस मिस्टर और मिस्टर के यानी कि अयान और अयाना के डैड को अलग अलग रूम में कैद किया था। उस वक्त अयाना के डैड को रूम के बीचों बीच लकड़ी के चेयर पर रस्सियों से बांधा था। बॉस और उसके साथी मिस्टर यानी कि अयाना के डैड के सामने अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट लेकर खड़े थे। बॉस के चार साथी जिनका कोड नाम ABC और D था, अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट लेकर बॉस से कहता है, बॉस ये मिस्टर अ तो बड़ा महान बनता था और आज देखो हमसे पंगा लेने का अंजाम कैसे हमारा कैदी बना हुआ है बॉस, वैसे इसके वजह से हमारा बेहद नुकसान हुआ है, साला सारा धंधा ही चौपट हुआ है, एक जगह से दूसरी जगह कुत्तों की तरह घूम रहे हैं। आज इसको और उसके उस साथी का अच्छा सबका सिखाएंगे और इन दो लोगों के जरिए हम रॉ डिपार्टमेंट को दिखा देंगे कि अंडरवर्ल्ड डॉन अरमान कुरैशी से उलझने का नतीजा क्या होता है। अकी बातें सुनकर बॉस के चेहरे के एक्सप्रेशन कोल्ड हो जाते हैं और बॉस अपने सामने बेहोश पड़े हुए मिस्टर अ की तरफ देखता है जो कि उन लोगों के टॉर्चर की वजह से बेहोश हो गया था। बॉस कुछ देर तक मिस्टर अ को बिना किसी इमोशन के घूरता है, उसके बाद अ की तरफ देखकर कहता है, इसके ऊपर नजर रखना, जब ये होश में आए तो मुझे इन्फॉर्म करना, और एक बात मानता हूँ इसकी वजह से हम दर दर भटक रहे हैं, इसकी सजा तो उसको मिलेगी ही, पर अभी नहीं, सही वक्त आने पर पहले हमको इससे जब्त किए हुए ड्रग्स की इंफॉर्मेशन निकलनी है, उसके बाद तुम लोग इसके साथ जो करना है वो कर सकते हो, पर तब तक अपने ऊपर कभी रखना, इसका जिंदा रखना अभी के लिए हमारे लिए बेहद जरूरी है। बॉस की बात सुनकर और अपना सर सहमति में हिलाता है। जब बॉस अ को अपनी बात पर सहमत होते देखता है तो वो एक गहरी सांस छोड़कर अ के कंधे पर हाथ रखकर उसका कंधा थप थपता है और BC&D के साथ उस रूम से बाहर चला जाता है। बॉस और उसके थ्री साथी मिस्टर अयाना के डैड नवीन आहूजा के कमरे से निकलकर मिस्टर के अयान के डैड के कबीर आहूजा को जिस रूम रखा था उस रूम में चला जाता है। मिस्टर के जब रूम का डोर ओपन होता देखता है और बॉस और उसके थ्री साथी को अंदर आते देखकर मिस्टर के के होठों के कॉर्नर फैंट स्माइल में हल्के से मुड़ जाते हैं। बॉस कमरे में आकर मिस्टर के की चेयर के आगे चेयर रखकर बैठता है और उसकी तरफ अपने कोल्ड एक्सप्रेशन के साथ देखते हुए कहता है, मैं बात को ज्यादा घुमाऊंगा नहीं और तुमको भी पता है मैं ये पर क्यों आया हूँ, तो बात को ज्यादा घुमाते नहीं, बस मुझे सीधे सीधे बताओ जब्त किए हुए ड्रग्स को तुम लोगों ने कहाँ पर रखा हुआ है। अगर तुम बता दो तो तुम सब ये से सेफली जा सकते हो, और अगर तुमने मुंह नहीं खोला तो आगे क्या होगा ये तो तुमको बताने की जरूरत नहीं है। बॉस की बात सुनकर मिस्टर के बॉस को एक स्माइल पास करता है और जैसे कि रहा हूँ मैं क्या तुमको पागल दिख रहा हूँ या मुझे तुमने बेवकूफ या छोटा सा बच्चा समझ लिया है जो मैं तुम्हारी बताओ मैं आऊंगा और तुमको ड्रग्स की लोकेशन बता दूंगा जिससे तुम हम लोगों को ये से सेफ जाने दोगे, क्या मजाक है क्या? वही मिस्टर के की स्माइल देखकर उस स्माइल के पीछे का मतलब समझकर बॉस के चेहरे पर गुस्से की लकीरें खींचने लगती है। बॉस अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए अपने दांत पिसते हुए मिस्टर के की तरफ अपनी गुस्से से लाल हुई आंखों से देखते हुए कहता है, तो तुम भी अपने दोस्त की तरह मौन धारण करने वाले हो, कुछ नहीं बताने वाले ना, पर मैं भी देखता हूँ तुम दोनों कब तक नहीं बताते। इतना कहकर बॉस मिस्टर के को बी के हवाले करके उस रूम से सीधा मेन रूम में चला जाता है, जहां पर इस वक्त मिस्टीरियस पर्सन बैठा हुआ था। बॉस को रूम में देखकर मिस्टीरियस पर्सन कहता है, क्या हुआ, उन लोगों ने कुछ नहीं बताया ना? बॉस अपना सर ना में हिलाता है और कहता है, पता नहीं दोनों किस मिट्टी के बने हुए हैं, इतना टॉर्चर करने के बाद भी मुंह खोलने को तैयार नहीं है। मिस्टीरियस पर्सन बॉस की बात सुनकर हल्का सा मुस्कुराता है और अगले ही पल उसके चेहरे को मुस्कान गायब हो जाती है और वो अपनी कोल्ड एंड डोमिनेटिंग आवाज में बॉस से कहता है, बस हुआ, अब अगर वो दोनों हमको ड्रग्स की लोकेशन नहीं बता रहे हैं तो उनको उनके सही अंजाम पर पहुंचा दो, हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम इन दोनों के ऊपर बर्बाद करें। वैसे भी इन दोनों के गायब हो जाने से पूरी पुलिस फोर्स और बाकी के स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स अलर्ट हो गई है, हर जगह पर इन चारों की खोज शुरू है। उन लोगों को इस जगह के बारे में पता लगने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, तो आज रात को इनका किस्सा खत्म करो, उसके बाद हम यहाँ से निकलेंगे। और रही बात ड्रग्स के बारे में जानने की, तो उसके बारे में पता लगाने के और भी तरीके हैं, तो तुम अपने लोगों को बता दो। हम आज रात को ये जगह खाली करके दूसरी जगह पर जा रहे हैं, ये पर रुकना हमारे लिए सेफ नहीं है। इतना कहकर मिस्टीरियस पर्सन बॉस की तरफ देखकर कहता है, और उन दोनों को क्या करना है इस बारे में तो मुझे तुमको बताने की जरूरत ही नहीं है। बॉस मिस्टीरियस पर्सन की बात पर कहता है, तुम चिंता मत करो, मैं सब संभाल लूंगा, उन चारों को ठिकाने लगाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। इतना कहकर बॉस वहां से चला जाता है और बॉस के जाने के बाद मिस्टीरियस पर्सन अपनी सिगरेट की कस भरते हुए सोच में डूब जाता है। बॉस अपने चार साथियों को मिस्टीरियस पर्सन के प्लान के बारे में बताता है, जिसे सुनकर उन चारों के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। कहता है, बॉस हम एक काम करते हैं, उन चारों को एक कमरे में शिफ्ट कराते हैं और उसके बाद उनको हम अपने स्टाइल में टॉर्चर करेंगे और फिर बाद में हम ये जगह को छोड़कर जा ही रहे हैं, तो इस जगह पर हमारे होने के सभी सबूत को भी मिटाना होगा, तो उन चारों के साथ हम उस जगह को ही बम से उड़ा देंगे। क्या कहते हो बॉस, कैसा लगा मेरा प्लान? बॉस और बाकी के थ्री साथी जब की बातें सुनते हैं तो इन चारों के चेहरे पर डेविल स्माइल आ जाती है, जिसे देख कर अपने चेहरे पर प्राउड स्माइल लेट हुए कहता है, आप सबके चेहरे को देखकर और खास बॉस और तुम तीनों के होठों पर, जो हमारे गैंग की सिग्नेचर स्माइल देखकर ही मैं समझ गया कि तुम सब मेरी बात से अग्री कर रहे हो, तो चलो बिना टाइम गवाए अपने काम पर लगते हैं। वैसे भी बिग बॉस मिस्टीरियस पर्सन के कहे अनुसार हम सबको जल्द ही ये जगह खाली करनी होगी। बॉस जो अपने साथी की बातें सुन रहा था और अके चेहरे पर खिली हुई प्राउड स्माइल देखकर बॉस अके सर पर टपली मारते हुए कहता है, तुम्हारा प्लान मुझे पसंद आया, वैसे भी अब धीरे धीरे तुम लाइन पर आ रहे हो। अपना सर सहलाकर बॉस की बात सुनकर मुंह बना लेता है, जिसे देखकर बाकी तीनों के साथ बॉस के चेहरे पर हल्की सी स्माइल आती है, पर जल्द ही वो स्माइल गायब हो जाती है और बॉस के चेहरे के एक्सप्रेशन सीरियस हो जाते हैं। चलो अब काम पर लग जाते हैं, अभी सुबह के 4 बजे हैं, सूरज उगने से पहले हमको इस जगह खाली करके सेफ जगह पर जाना है। बॉस की बात सुनकर उन चारों के चेहरे के एक्सप्रेशन सीरियस हो जाते हैं और चारों हो अपने काम पर लग जाते हैं। अयाना और अयान के मॉम डैड को एक कमरे में लाया गया था। अयान और अयाना की मॉम अपने पतियों की हालत देखती हैं, उनके शरीर पर बने घावों को देखकर उनकी आंखें लाल हो जाती हैं। वो दोनों ही अपनी लाला आंखों से उस कमरे में मौजूद बॉस और उनके साथियों को देखती है। बॉस और बाकी के चार साथी जब उन दोनों को गुस्से से खुद को घूरते हुए देखते हैं तो बी कहता है, तुम दोनों हमें ऐसे क्यों घूर रहे हो जैसे हम सबको जिंदा निगल जाओ, जो कि मुमकिन नहीं है, क्योंकि कुछ ही देर में तुम दोनों अपने प्यारे पतियों के साथ भगवान को प्यारे होने वाले हो। इतना कहकर भी उन दोनों को अपने पीले दांत दिखा देता है। वही बॉस उन सब से कहता है, बस हो गया, चलो अब इन सब को एक साथ बांधो और बॉम्ब को फिट कराओ। दो बिग बॉस का मैसेज आता है, हमको कुछ ही देर में इस जगह को खाली करना है। जैसे ही हम इस जगह से बाहर कदम रखेंगे वैसे ही बूम की आवाज के साथ इन चारों के साथ ये सीक्रेट बेस मिट्टी में मिल जाएगा और उसी के साथ हमारा सबसे बड़ा दुश्मन भी इस दुनिया से अलविदा हो जाएगा। बॉस के कहे अनुसार बाकी के चार जन अयाना और अयान के मॉम डैड को एक रस्सी से बांध देते हैं और उस कमरे में बॉम्ब फिट करके उस कमरे से बाहर निकलते हैं। बॉस उस कमरे से बाहर निकलने से पहले अयान और अयाना के डैड यानी कि mister A Naveen Ahuja and mister K Kabir Ahuja के सामने खड़े होकर उन दोनों के चेहरे पर ठंडी बोतल उड़ेल कर उन दोनों को होश में लाकर वो अपनी लाल आंखों से उन दोनों की आंखों में देखकर कहता है, तुम दोनों को पहले ही मैंने समझाया था कि मेरे और बिग बॉस के रास्ते में मत आओ, उसका अंजाम अच्छा नहीं होगा।
पर तुम दोनों मेरी बात मानो तब ना। देखो अब हमारे रास्ते में आने का अंजाम खुद तो भुगत रहे हो, साथ में तुम्हारी पत्नियां भी तुम्हारे से साथ भुगत रही है। वैसे ये अब हमारी आखिरी मुलाकात है, तुम दोनों को ड्रग्स की लोकेशन नहीं बतानी है तो मत बताओ। उस ड्रग्स के बारे में जानने के लिए हमारे पास और भी कहीं रास्ते हैं, पर अगर उस ड्रग्स के बारे में जानने के लिए अगर मैंने तुम दोनों को जिंदा रखा तो ये मेरी सबसे बड़ी भूल होगी, तो अब तुम लोगों को मरना होगा। वैसे अब जब तुम लोग अपनी आखिरी कुछ बची हुई सांसें ले ही रहे हो तो तुम दोनों को बता दूं, तुम लोगों के जो 2-5 साल के बच्चे हैं ना, वो तुम लोगों को ढूंढने के लिए निकल गए हैं। मानना पड़ेगा पर है तो सिर्फ 5 साल के, पर बड़े ही शातिर है। मेरे आदमियों के आंखों में धूल झोंक कर निकल गए, पर कोई ना, जल्द ही तुम चारों की उन दोनों से ऊपर मुलाकात होगी, क्योंकि वो दोनों आखिर भाग कर जाएंगे, कहाँ आएंगे तो इधर ही ना। और उन दोनों का जिंदा रहना मेरे लिए खतरे से खाली नहीं है। अभी तो बस 5 साल के हैं, फिर भी वो मेरे नाक के नीचे से भाग गए और मुझे अब तक पता नहीं चल पाया वो दोनों कहाँ पर। मेरे आदमी शहर के हर एक जगह पर है, ये तक कि इस वक्त तुम चारों को ढूंढने के लिए जो पुलिस की टीम तैनात की है उस पूरी टीम के हर एक कदम की खबर मेरे पास है, और अंडरग्राउंड एजेंट की टीम जो खास रॉ ने तुम लोगों को खोजने के लिए सीक्रेट तरीके से भेजी है, उनके हर पल की खबर मेरे पास है। बस तुम दोनों के उस 2-5 साल के बच्चों के बारे में कुछ नहीं पता। मैं नहीं चाहता वो दोनों आगे जाकर मेरे रास्ते का बड़ा रोड़ा बने, इसीलिए उन दोनों को मरना होगा। ये सब कहते हुए बॉस की आंखों में एक अलग ही जुनून था जिसे देखकर वो चारों ही डर जाते हैं। उन चारों को अपनी कोई फिक्र नहीं थी, पर अपने बच्चों की चिंता थी, पर वो चारों ही अपने इमोशन जकड़ ही बॉस की नजर में आने से पहले छुपा देते हैं। मिस्टर बॉस की तरफ अपनी लाल आंखों से सिख अपने होठों पर हल्की सी स्माइल लाते हुए बॉस से कहते हैं, अरमान कुरैशी, नहीं नहीं, ये तो तुम्हारा असली नाम है ही नहीं, क्योंकि तुम तो चोरों की तरह हर बार अपनी आइडेंटिटी जो बदलकर घूमते हैं, हर पल चेहरे पर एक नया मुखौटा, थकते नहीं क्या तुम? मिस्टर की बातें सुनकर बॉस के चेहरे के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं, पर वो भी कुछ ही देर के लिए। उसके बाद बॉस के चेहरे के एक्सप्रेशन फिर एक बार पहले जैसे हो जाते हैं। मिस्टर और अपनी बात आगे कंटिन्यू करते हुए कहता है, वैसे आज तुम्हारी आइडेंटिटी जो भी और कल जो भी होगी, हम कल जिंदा रहे या ना रहे है, पर एक बात अपने जेहन में जरूर डालना, तुम कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं होगे। और रही बात हमारे बच्चों की, तो तुम अगले 100 जन्म भी ले लो तो भी तुम उन दोनों का बाल भी नहीं बाका नहीं कर पाओगे। मिस्टर की लास्ट वाली लाइन सुनकर बॉस के साथ उसके चार साथी जो कब से शांति से बॉस और मिस्टर ए की बातें सुन रहे थे उनके चेहरे पर मजाकिया स्माइल आ जाती है, जिसे देखकर मिस्टर अ कहता है, क्या हुआ तुमको विश्वास नहीं हो रहा? तुम मेरी बात पर विश्वास करो या ना करो, वो दोनों तुम्हारे साम्राज्य को मिट्टी में मिला देंगे और तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे उस पार्टनर के चेहरे का मुखौटा निकलकर तुम लोगों के असली चेहरे दुनिया के सामने लेकर तुम सबको तुम्हारे बुरे कामों की सजा मिलेगी। वैसे भी बागवान के घर में देर है पर अंदर नहीं। मिस्टर अ की बातें सुनकर बॉस के साथ साथ उसके साथ ही जोर जोर से हंसने लगते हैं। बॉस मिस्टर अ और बाकी के तीन लोगों की तरफ देखकर कहता है, वो दो 5 साल के बच्चे मेरे और मेरे पार्टनर के चेहरे का मुखावटा उतरेंगे और हमको हमारे कर्मों की सजा देंगे। ये तो बेहद बड़ा जोक सुनाया तुमने मिस्टर ए। हा हा हा, ड्रीम ऑन, तुम्हारे पीछे पीछे उन दोनों को भी जल्द ही बेच दूंगा, फिर ऊपर जाकर अपना फैमिली रीयूनियन करना। इतना कहकर बॉस और उसके साथी उस कमरे से निकल ही रहे था कि बाहर से गोलियां चलने की आवाज आने लगती है, जिसे सुनकर उन सबके चेहरे के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं। गोलियां की आवाज सुनकर बॉस जो उस रूम से बाहर जाने के लिए निकला था वो अपनी जगह पर रुककर पीछे मुड़कर देखता है तो वो मिस्टर और को खुद की तरफ मुस्कुराता हुआ देखता है, जिसे देखकर बॉस के चेहरे के एक्सप्रेशन गहरे हो जाते हैं। बॉस को बाहर क्या हो रहा है और बाहर चल रही गोलियों के असली कारण भी समझ आता है, जिसके बाद बॉस जल्द ही उस कमरे से बाहर निकलकर अपने सबॉर्डिनेट को ऑर्डर देकर खुद भी उनके साथ बाहर चला जाता है। तो आगे क्या होने वाला है, आपका क्या कहना है, कमेंट करके जरूर शेयर करें। अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।